अशोक, बाबू और चेतन ये तीनों आपस में profit share किया करते थे इन्दा ratio half is to one third is to one sixth इनकी जो firm है वो 31st मार्स 2024 को dissolve हो गई और जिस दिन इनकी firm dissolve हुई उस दिन उनकी balance sheet कुछ इस तरह से थी liability side में creditors दे रखे थे 45,500 loan by बाबू दे रखाता रुपीज 30,000 उसके इलावा इनके capital account के balances और current account के balances दे रखे थे 70,000, 55,000 और 27,000 ये इनके capital balances है 10,000, 5,000 और 3,000 ये इनके current account balances है asset side में bank balance है 7,500, sundry debtors है 58,000, stock है 39,500, machinery है 48,000, investment है 42,000 और freehold property है 50,500 फिर आगे ये बताया गया बच्चों कि जो machinery है उसको बाबू ने ले लिया 4 रुपीज 45,000 तो machinery को 45,000 में बाबू ने ले लिया है अशोग ने investment और freehold property ले लिया है अशोग ने investment को लिया है freehold property चेतन ने लिया अब ये ने बताया गया कि अशोग ने investment कितने का लिया है तो उसने investment को book value पे लिया होगा यानि 42,000 का ही लिया होगा चेतन ने जो वो लिया है फ्री होल प्रापर्टी उसे लिया है उसने 55,000 में अब बाकी ऐसेट से बैसे इस तरह से मिले हैं संड्री डेटर से मिले हैं 56,500 ठीक है बच्चो और स्टॉक से मिला है 36,500 तो बच्चो यहां पे केवल बैंक को छोड़के वैसे भी सारी ऐसेट क्लोस की जानी थी और उनसे कितना पैसा रिलाइज़ रुआ हो बता दिया हमें ठीक है बच्चो कुछ छोड़ा नहीं है इस पर उन्होंने संड्री क्रेटर को 4,100 लेस पे सेटल किया गया है यानि कि 44,100 क्रेटर को पे किया गया है ठीक है बच्चो लाइडिल्टीज में तो आपको केवाल इसी को क्लोस करना है लोन बाब बाबो जो है वो रिलाइज़ेशन अकांड में डाके क्लोस नहीं करना था और इसके भी सेटल्मेंट के बारे में बता रखा है उसके इलावा यहाँ पर इनोने ठीक है बच्चो आपको रिलाइज़ेशन अकांड बनाना है पार्टनर्स कैपिटल अकांड बनाने है और आपको बनाना है इसके अंदर बैंक अकांड ठीक है बच्चो यहाँ पर करन्ट अकांड का क्या टीटमेंट होगा बच्चो मैं आपको बतायता हूँ पहले से ही इनको आप Simply Capital Account में डालके Close कर दीजेगा on the right side of capital बस इनका यही काम है बच्चो तो आईए बच्चो बना लेते हैं आपना Realization Account तो बच्चो आप bank को छोड़के बागी सारी ऐसे Close कर दीजे Sunry Debtors Account Stock Account Machinery Account Investment Account और Freehold Property Account इन पांचो को Close कर दीजेगा बच्चो पुरुपरे नाम लिखे इनके और इनको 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 बुक वेल्यू से इनको Close करिएगा Debtor को 58,000 से Stock को 39,500 से Machinery को 48,000 से Investments को 42,000 से और Freehold Property को 50,500 से ठीक है बच्चो Liabilities में आपको Keval or Keval Crider को Close करना है Loan by Babu को Close करिएगा बच्चो यह सिधा-सिधा हम Loan by Babu को Bank में Relize करेंगे Crider site में ठीक है Bank में जाके Pay कर देंगे उनको directly Pay कर देंगे ठीक है बच्चो Machinery को Babu ने लिया था तो यहां लिखिए Buy Babu's Capital Account और Babu ने उसको लिया था 45,000 का Bracket में आप Machinery लिख दीजिगा अशोग ने लिया था Investment को और बताया नहीं गया कितने का लिया है तो जितना उसकी Book Value उतने का लिया होगा चेतन ने लिया है Freehold Property को 55,000 में और जो बाकी Asset से पैसा मिला है उनको लिख दीजिए बच्चो Buy Bank Account दो इव Asset बची है एक Debtors और एक Stock Debtor से मिला है 56,500 और Stock से मिला है 36,500 और जो Unrecorded Computer था Unrecorded Asset के लिए आप उससे मिला है 9,000 तो यह हो जाएगा 56 और 36 उतार 92 93 और 9 1,2,000 ठीक है बच्चो इतना clear अब जो है बच्चो आपको Criter को पे करना है तो उसको लिखे To Bank Account और Criter को जो पे किया जाएगा वो 1,400 कम पे करना है तो 44,100 पे करना पड़ेगा 1,400 अटादीजिस में से इतना ही आएगा और जो Realization expenses थे वो पे कर दीजिए वो थे 3,000 यह हो गया बच्चो 47,100 आईए अब देख लिएते हैं फर्म को कितना फाइदा हुआ या कितना नुकसान हुआ ठीक है बच्चो तो बच्चो Criter side का total आएगा 289,500 आप उनको जोड़ के देख लिजिए 90,500 132,500 187,500 189,500 289,500 और debit side का तो टोटल आएगा वो आएगा 80,97,500 और 145,500 187,500 237,500 238 245,285 285 एक मिन बच्चो 97,500 यह हो गया बच्चो 145,500 187,500 188 और 238 बच्चो यह 238 है यहां तक 500 नहीं है ठीक है 238 245,285 285,100 तो यह आ रहा है credit side का total अब credit side का total debit side के total से बढ़ा है तो difference जो है वो अच्चो profit हो जाएगा और आप देख लिजीए exactly 4400 का profit आ रहा है जैसे हम इन लोगों बाट देंगे 3 to 1 के ratio में ठीक है बच्चो और 3 to 1 के ratio बाटेंगे तो exactly तो नहीं आ पाएगा ठीक है बच्चो एक जो है पहले partner का तो असानी से आ जाएगा अशूप का बट बाबू और चेतन का round off करना पड़ेगा तो पहले तो इस total को जो बड़ा वाला टूल है दोन दो लिख लिख लिजीए 289,500 289,500 यहां भी लिख लिजीए बच्चो और जो आपका वो है profit है उसे लिखिए to gain एक मिट बच्चो हाँ to gain transfer लिख दिजीए का to gain transfer to ABC यानि अशूप, बाबू और चेतन तो अशूप का तो 2200 आ जाएगा इसका आ जाएगा बच्चो 1467 और इसका आ जाएगा 733 इस तरह से हमें थोड़ा सा बच्चो रांडिंग ओफ करना पड़े था यह 1466 पॉइंट सम्थेंग आया था और यह आया था 733.33 तो इनको रांड ओफ करके इस तरह से लिख लिख लिए मैंने यह बन गया हमारा बच्चो realization account now come to the partner's capital accounts तो बच्चो capital account के balances दिख लिए सबसे पहले तो capital account के balances है 70,000 अशोप का 55,000 बाबू का और 27,000 चेतन का उसके बाद उनके current account को हिंग डाल दीजे बच्चो 10,000 5,000 और 3,000 realization का जो gain आया था वो लिख दिजे बच्चों यहाँ पर realization के नाम से 2200 1467 और 733 ठीक है बच्चो उसके इलावा जो इन assets को इन्हें टेक ओवर किया था वो लिख लिजे यह सब debit side मेहेंगे टू realization के नाम से अशोक में लिखे 42,000 इन जो इस नहीं investment टेक वर करी है book value पे बाभू में लिखे 45,000 और चेतन में लिखे 55,000 और उसके बाद बच्चो और तो इसमें कुछ लिखने के लिए रहनी गया तो आप इनको जो है इनका final balance निका लेजे capital account का तो अशोक का आगा 70,000 और 80,000 और 22,000 यहारी 82,000 बेसे आपको बस कम करना है 42,000 तो 40,200 इसका final payment आ जाएगा इसको bank account के नाम से लिखती जिखा ठीक है बच्चो तो अशोक का तो इस तरह से निपट गया अब आते हैं बाबू पे बाबू का यह 55 है यह 5 है 60 61,467 61467 अब 61467 में से आपको 45 माइनस करना है तो exactly 16467 आ जाएगा इसका final balance चेतन की बाद करें तो इसकी debit side जो है बच्चो बढ़ी आ रही है ठीक है यह 55,000 था और यह है 27 और 3 30 30,733 और यह है 55,000 तो 55,000 दोनतरब लिखिए उसमें से 30,000 माइनस करेंगे तो 25 24 267 24 267 आ जाएगा और यहां लिकेंगे बच्चो बाई बैंक अकाउंट ठीक है बच्चो उनके है NBA 2 Bank Akaun यह लिखा गया था 2 Bank Account और उसके हैं लिखा जाएगा Bi Bank Akaun को कुछ को पैसा लाना पढ़ रहा है ठीक है बच्चो इस तरह से हमारे partners capital accounts भी बन गए ठीक बच्चो और डंग से देख लिजी ये दिखे क्लियर बच्चो आगे चिता से नदर मैंने पहले इनके capital account के opening balance लिखे फिर current account के balances यहाँ डाल के close कर दिये ये इनका realization का जो इन्होंने assets take over करी है हो आगया ये realization का gain आगया ये इनके final payment हो गए जो अशोक और बाबो को तो करा गया चेतन से लिया गया अब आजाते हैं उपने bank account पर तो बच्चो आपको bank का balance लिखना है सबसे पहले opening balance है bank का 7500 realization से जो पैसा आया वो तो cable आपको stock से मिला है debtor से मिला है और computer से मिला है बच्चो तो 55 और ये हमारा 1,2000 आया था बच्चो है ना debtor stop और unrecorded computer मिला के हो यहां ले दुझे realization में जो पैसा गया था वो गया था 44,100 तो हम लिख दिया था creditors को और 3000 हमने expenses के पी की थे तो 47,100 आ जाएगा बच्चो यहां पर ठीक है बच्चो उसके लावा अशोक का capital लिखे यहां पर credit side, बाभू का capital लिखे यहां पर credit side, चेतन का capital लिखे debit side, इसको पैसा लाना पड़ा था अशोक को उमने finally pay के था 40,200 बाभू को उमने pay के था finally 16467 और इसको पैसा लाना पड़ा था 24267 येस अब आपको क्या करना है बच्चो अब आपको एक चीज़ का धान अटना है जो लोन बाभू वो था बाभू वो पै करना मत बूलिएगा बच्चो क्योंकि उमने अवितर कहीं नहीं डाला वो अब यहां डाल के close किया जाएगा उसे पै कर जाएगा अब डारेक्ट बैंक से एंट्री हो की लोन बाभू अकाउंट डाभू अकाउंट डाभू अकाउंट 1,02 और 7 होता है बच्चो 1,09 1,09 और 24 होता है बच्चो 133 133,767 यह आगे हमारा टोटल अफ टेमिट साइड 47 और 40 होता बच्चो 87, 87,300 87, 761 103 और 30, 133 133,767 और इस तरह से बच्चो हमारा यह पर्टिक्लर बैंक अकाउंट भी बन गया और हमारा यह question complete हो गया ठीक है बच्चो आगे सुन में आपको अच्छी तरह से यह